भारत का चुनाव आयूग कुम्ब करणी नींद सो रहा है और वोट जुगाडने का एक और तरीका एक और प्रक्रिया शुरू हो गई है भाश्पा की जैसा कि आप जानते हैं प्रधान नंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो 48 घंटे के मौन पर चले गए हैं मगर समानांतर तोर पर ये शक्स राहुल गांधी अपने कारकरताओं कुछ एतावनी दे रहा है सावधानी बरतने के लिए कह रहा है वो कह रहा है कि अब हम आखरी चेरण की तरफ आ गए हैं एक तारीक को वोट डाले जाएंगे और उसके बाद EVM स्ट्रॉंग रूम्स पर यानि कि जहां जहां EVM रखे गए हैं उस पर हमारी निगाह होनी चाहिए मगर प्रधान मंत्री मौन पर चले गए हैं और पूरा मीडिया उस पर निगाह रखे हुए दोस्तों उसका लगातार 24 घंटे कावरिज शुरू हो गया है मगर कोई ये सवाल नहीं पूछ रहा है कि इस 48 घंटे के मौन के चलते आम लोगों को कितनी तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है तेजस्वी यादव पूछ रहे हैं कि प्रधान मंत्री आखिर आपको मौन रखना है तो रखना है मगर कैमरास की क्या जरूरत है आखिर क्या वज़ा है कि प्रधान मंत्री जो भी काम करते हैं बगाएर कैमरे के करही नहीं सकते तेजस्वी यादव जो सवाल प्रधान मंत्री से पूछ रहे हैं वह बहुत वाजिब हैं दोस्तों आईए सुनते हैं मार्किटिंग के लिए जा रहे हैं और हम तो रिक्वेस्ट ये कहेंगे कि प्रधान मंत्री जब ध्यान करें करें कन्या कुमारी में तो मीडिया पर प्रतिबंति नहीं है मीडिया क्या काम है दियान में बाधाय आईगी लेकिन आप देखेगा मोदी जी घुषा घुषा करके खुप फुटा हिचवाएंगे अग्फु प्रमोट करवाइंगे तो भुप प्रमोट करवाएंगे जब भुप नहीं हुआ हैं तो भुप नहीं हैं तो छोडी दिया कुछ कंदा तो है नियो कि चुनाओ एओ का चाहे कितना भी गलाब फढ़ जाए चाहे कितने भी कुछ हो जाए है चुनाओ तो कुछ मोधी जी के खिला आफ कुछ आक्शन ले नहीं सण तो बोलने का कोई मतलब नहीं हाला कि मोधी जी ध्यान में गये पिछले बर गुप मे अब दिखाना क्यों है दिखाऊटी है बनावटी हमिलावटी काम मत किया किजी मुझी के देश की जंता सब समस्ती है आपके स्टन्ट को शूटिंग करा आए शूटिंग कराई यह आजाए अचार को ओके बाए बाए जैसे मैंने बताया दोस्तों राहूल गांधी ने भी चेतावनी दी है क्योंकि कॉंग्रिस जानती है एक तरफ EVMs जो हैं वो paramilitary forces के कबजे में रहने वाले हैं वो paramilitary forces जिन्होंने चुनावों के दौरान जिन पर पक्षपात का आरोप भी लगा था इसलिए राहूल गांधी कह रहे हैं कि अंतिम मौके तक हमें सावधानी बरतना पड़ेगा कॉंग्रिस भी सवाल उठा रही है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के मौन वरत को लेकर मगर सुनिये राहूल गांधी किस तरह से च्षेतावनी देते हैं अपने पार्टी के कारकरताओं को नमस्कार, campaign ख़तम हुआ, मैं देश की जनता को और कॉंग्रिस के सारे के सारे कारे करताओं को इंडिया गड़बंदन के कारेकरताओं को कॉंग्रेस पार्टी के जो बबर शेर हैं आप सब को दिल से धन्यवाद करना चाता हूँ इतना समर्थन दिया आप सबने देश की जनता ने और हमारे कारेकरता हर इंच के लिए लड़े election समविधान को बचाने का है हिंदुस्तान के संस्थाओं को institutions को बचाने का है और हमने narrative को control किया और एक नया vision हिंदुस्तान के लिए हमने सामने रखा गरीबों के लिए, किसानों के लिए small medium businesses के लिए, बेरोजगार युभाओं के लिए इंडिया गडबंदन की सरकार बन रही है intellectuals ने, thought leaders ने प्रधान मंत्री को कहा था कि मेरे साथ debate करें, मगर वो debate नहीं कर पाए और अब तो debate possible है ही नहीं क्योंकि वो मौनवक पे चले गए है polling डे आ रहा है, और मैं इंडिया गडबंदन के सारे के सारे बबर शेर कारे करताओं से कहना चाहता हूँ, last minute तक आप polling booth पे रहिए last minute तक आपकी आँख polling booth पर EVM machine पर होनी चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद उधर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने मौन वरत जो है वो अपना लिया है हाला कि दो तस्वीरें उनके सामने मू बाहे खड़ी है जिस ब्रजभूशन चरण सिंग पर महिलाओं के यौन उत्पीडन का आरूप था अब उनके बेटे जो कैसर गंज से चुनाव लड़ रहे हैं उनके काफिले पर आरूप लगा है दो मासुमों को रौंदने का मगर प्रधान मंत्री मौनवरत में है प्रजभल रवन्ना वो आदमी जिसने कथित तौर पर सैंकडो लड़कियों के साथ और तों के साथ दुशकर्म किया था जिनमें एक सड़ सड़ साल की औरत भी थी वो वापस आ गया है जी हाँ और इसे हिरासप में ले लिया गया है प्रधान मंत्री को इसके बारे में भी जवाब देना चाहिए मगर हाँ प्रधान मंत्री को मौनवरत लेना भी बहुत जरूरी था क्यूँ कुछ देर बाद मैं आपको बताऊंगा कॉंग्रिस ने था डॉक्टर अजय कुमार क्या कह रहे हैं आपके स्क्रींज पर वहाँ मोदी जी का मौनवरत मच्वारे अपने काम पर नहीं जा सकते जिन परेटकों ने कन्या कुमारी आने के लिए हजारों पैसे खर्च किये उन्हें परिसर में प्रवेश ना करने के लिए कहा गया है लोगों के लिए भारी पाबंदिया व्यावसाहिक प्रतिशान बंद ये सब सिर्फ M.G. के M. व्रत के लिए यानि कि प्रधान मंत्री मोदी के मौन व्रत के लिए ये सवाल कॉंग्रिस उठा रही है मगर हाँ प्रधान मंत्री आपने मौन व्रत किया ये स्वागत योग है और मैं आपको बताता हूँ क्यों? क्योंकि आज़ाद भारत के इतिहास में किसी भी प्रधान मंत्री ने शुनावी प्रचार के स्तर को इस कदर गिराने का काम नहीं किया था जिस तरह से आपने किया था प्रधान मंत्री आपने शुरुआत की जब आपने मुसल्मानों को घुस पैठिया बताया ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले बताया मगर जब किसी पापा की परी ने आपके दो भैसों में से एक जो हैं वो दे दिये जाएंगे ज्यादा बच्चा पैदा करने वालों को प्रदान मंत्री आपने क्या-k्या नहीं कहा आपने मुझरे तक का जिक्र कर दिया प्रदान मंत्री मैं जानता हूं वेब सिरीज में हीरामंडी दिखाए जा रही है मगर इसका मतलब ये नहीं कि आप चुनावी स्तर को इस कदर गिराएं, लहाजा बहुत जरूरी हो जाता है प्रधान मंत्री कि आप मौन वरत रखें। प्रधान मंत्री आपने ये भी कहा कि 1982 से पहले महात्मा गांधी को कोई नहीं जानता था। प्रधान मंत्री आपने एक इंटिव्यू में ये भी कहा कि जो एको सिस्टम गोदी मीडिया के पत्रकारों पर दबाव डालता है कठोर सवाल पूछने के लिए आप उस एको सिस्टम का इलाज कर देंगे। यानि कि आपकी सरकार से सवाल पूछने वाले अभिसार शर्मा और रवीश कुमार की आवाज को दबा दीजेगा। खुलकर आप एक मंच पर ये धमकी दे रहे थे। आप लगातार इस तरह की बाते कर रहे थे। और फिर आपका ये ताजा बयान जो कल आपने उडीसा में दिया। आपने ये कहा कि अगर मेरी जबान खुल गई तो मैं तुम्हारी सातों पीडियों को एक्स्पोस कर दूँगा। ये कैसा बयान था प्रधान मंत्री। सुनिये प्रधान मंत्री ने क्या कहा था। मैं चुप बैठा हूँ कि इसका मतलब ये समझी है। गल्ती मत कीजे मोधी को समझने की। अगर मोधी जिस दिन मूँ खुलेगा तो मारी सात पीडियों के पाप निकाल करके रख दूँगा। यानि हर गुजरते दिन के साथ प्रधान मंत्री का जो भाशा का स्तर था वो लगातार गिरता गया। इसलिए बहुत जरूरी था मौनवरत। मगर इस मौनवरत का तमाशा तो मत बनाएए। तीन हजार जवान तैनात। मशली पकड़ने पर पाबंदी। जिन लोगों के हो कोशल मीडिया में कई पत्रकार जो हैं वो दावा कर रहे हैं कि विवेका नंद रॉक को पिछले कुछ अरसे से सजाया जा रहा था। इसकार थिये कि ये कारकरम पहले से ही तै था। आप ध्यान कीजिए प्रधान दूंत्री। एक जमाने में जब आप अपनी स्वर्गिये मां से मिलने जाया करते थे वो भी बहुत अच्छा था, बहुत मार्मिक था। मगर ये सब कैमरे के लिए नहीं हो सकता। मैं जानता हूँ आप कैमरे से बहुत महबत करते हैं। मैं ये भी जानता हूँ कि आपके और कैमरे के बीच में अगर कोई आता है तो आप उसे हटा देते हैं और इसकी धेरो मिसालें हैं मगर इसकार्थ यह नहीं कि आपके और हमारे जो विश्वास का मुद्दा है आध्यात्म का मुद्दा है उसका भी इस्तमाल आप कैमरे के लिए करें वो अपने आप में बहुत शौकिंग है और उससे भी ज्यादा शौकिंग है आयोग में अपील दाखिल की थी उन्होंने कहा था कि टेलिविजिन चैनल्स पर पाबंदी लगाई जाए क्योंकि पहले जून को आखरी चरण के मद्दान होने और पूरे दिन प्रधान मंत्री को ध्यान मुद्दा में दिखाया जाएगा बिलकुल उसी अंदाज में जैस भी मौका नहीं छोड़ना चाहती है और सबसे शौकिंग बात इस मुद्दे पर शुनावायो कूरी तरह से खामोश है मंतब आनर जी ने भी का कि हम शिकायत करेंगे बड़ा प्रश्णी ये कि आखरे ध्यान को जो हमारे विश्वास का मुद्दा है हमारे आध्यात्म का नुमाईश होगी यानि कि हर चीज की नुमाईश होगी धर्म की नुमाईश होगी सांस्कृतिक और सामवेधानिक मानिताओं की नुमाईश होगी क्या कोई ऐसी चीज है जिसे प्रधान मंत्री बक्षेंगे या कोई ऐसी चीज है जिसे भाजपा बक्षेगी राम मंदिर क प्रतिश्था क्यामरा का फोकुस प्रधान मंत्री पर, नए संसद भवन का उद्गाटन क्यामरा फोकुस महराजा मोदी पर, और महराजा मोदी मेरे शब्द नहीं है, संसदिये कार मंत्री पहला जोशी ने इस शब्द का इस्तमाल किया था दोस्तों, तो बार-बार किया जा अबिसार शेर्मा को दीजे जासत, नमस्कार